हेलो वीवर्स कैसे हैं आप लोग अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो आप वीडियो को लाइक कीजिए शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल्ड आइकन को प्रिस की जिसे कि आपको आगे आने वारा वीडियो मिल सके लिखी और रेस्पी के कड़ाई में हमें एक चम्मज पाई डाल दिया है ताकि दूद लगे नहीं और अब यह उबला हुआ एक टिटर दूद है फुल फैट इसको हम इसमें डाल देंगे और इसमें हम 200 ग्राम चीनी डाल देंगे मीठे का टेस्ट आप कमें जादा कर सकते हैं अपने टेस्टों साथ और गैस को थोड़ा से मेडियम पिकर पे लगातार चलाते हुए दूद को यह एक लिटर दूद है जब दूद आधे लिटर हो जाएगा तब तक हम इसको पकाएंगे और इस तरह से लगातार चलाते रह दूद दूद हमारा आधा लिटर होके गाड़ा हो गया है और किनारे किनारे जो भी मलाई जम रहे थी उसको इस तरह से निकाल लिया है दूद को हमें हाई मेडियम फ्रेम पर पकाया है और अब हम इसमें एक छोटा टुकड़ा एलम डाल देंगे इस पिटकरी खाने वाली आप चाहे तो निम्बू का रज भी जाल सकते हैं दूद कुल फाड़ना नहीं है खाली उसमें एक तुरस दाना लाना ह है वे च्रागजष लेकिन वङस वमरें हाई मेडियम फ्रेम पर रखा और लगाता से इसमें तुझि पाकाने के बाद देखिए दूद्ने में हमारे दणे-दाने पना रहा है दूद नाख और वी हो रहा है विशी काइश मीडियम फिंपिन पर दूद दीस इनम चेतेрем मरे से दूद्ध एकदम खटने लगता है एकदम स्मूथ दाने नहीं बनेंगे बिल केक में और देखिए एक ते दाने कितने अच्छे बने हैं और जब यह उपर से शीटा फेकने लगे तो गैस को लो कर देंगे और इसको चलाएंगे एक चमत हम बड़ा चमत देशी गी डाल रह चलाते रहेंगे लोग क्लेम पर देखिए 10 मिडियम फ्रेम पर इस तरह से चलाते हुए बुनने के बाद देखिए यह हमारा जमने लाइक हो गया है तो अगर आपको इसका वाइट कलर पसंद है इस तरह से तो आप इस तरह से जमा सकते हैं फोड़ा फार में ब्राउन करना इसको तो हल्का ब्राउन हो जाएगा ता हम इसको जमाएंगे देखिए तीन से चार मिनट ब्लोग फ्लेम पर पकाने के बाद देखिए हमारा मेटिक लाल हो गया और इसदम दानेदार बना है तो अब इसे थोड़ी सी लाइची डाल देंगे गेस को हमने लोग कर दिया है अब थोड़ा से देखिए हो इन देखिए गे के थोड़ से डाल देंगे थोड़ा वर गैस को बंद कर देते हैं तो चली इसको जमाते हैं देखे हमारा एक्तान दूस्पों मिल की चेहरा हो गया है तो अगर आपको हमारा रुदी पेसं दाता है तो आप वडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वे लाइकिन को प्रेस केजिए कि आपको आके आने होरा वुडियो मिल साखें बाई आप